हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। आज के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं sabhi senao ke pramukh 2024, chief of all armed forces 2024 जनवरी तक की अपडेटेड लिस्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। बिल्कुल लास्ट तक बने रहना, आपको कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट जरूर मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं।
So the first question is कि वर्तमान में chief of defence staff CDS कौन है? सीडीएस आपने सुना होगा, आपने बहुत बार इसका एग्जाम भरा भी होगा, ठीक है। तो फर्स्ट सीडी, फर्स्ट सीडीएस तो अभी बताऊंगी मैं, फिलहाल पूछ रखा है करंट सीडीएस कौन है, तो करंट सीडीएस अपने अनिल चौहान जी हैं, ठीक है। सो जो सीडीएस है वो 2020 में फॉर्म हुई है। जो जनरल अनिल चौहान जी है वो सेकंड सीडीएस हैं अपने भारत के। First CDS general Bipin Rawat ji हैं, जिनका प्लेन क्रैश में देहांत हो गया था। अभी सेकंड नंबर के और करंट के अनिल चौहान जी चल रहे हैं, ठीक है। अब आगे पूरी एक सीरीज जैसे क्वेश्चन बनेंगे, ध्यान से सुनिए। जैसे अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के न्यू अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? अगेन अनिल चौहान जी ने। चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के न्यू चेयरमैन अनिल चौहान जी हैं, ठीक है। अब पूछ रखा है चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का अध्यक्ष कौन होता है? वह सदस्य जो समिति में सबसे अधिक लंबे समय तक रहा हो, ठीक। नेक्स्ट है भारतीय थल सेना के वर्तमान प्रमुख कौन है? Chief of the Indian army staff के वर्तमान प्रमुख पूछ रखा है कौन है? जनरल मनोज पांडे जी हैं, ठीक। तो थोड़ा देखते हैं हम, फर्स्ट अप्रैल 1895 में फॉर्म हुई थी और 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेज़ के बारे में पूछा जाता है। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। मोटो क्या है? स्वयं से पहले सेवा, सर्विस बिफोर सेल्फ, ठीक है। और जो जनरल मनोज पांडे जी हैं वो 29 नंबर के चीफ हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, पूछ सकते हैं कौन से नंबर के हैं। फर्स्ट चीफ कौन रहे? सर रॉबर्ट लॉकहार्ट रहे। और फर्स्ट इंडियन चीफ कौन रहे? जनरल के एम करियप्पा। देखिए क्वेश्चन इन्हीं से पूछा जाएगा, या तो आपसे करंट के पूछ लिए जाएंगे कौन चल रहे हैं, ठीक है, और वो कौन से नंबर के हैं, या तो फर्स्ट पूछ लिया जाएगा, फर्स्ट इंडियन पूछ लिया जाएगा, या मोटो, हेडक्वार्टर या फॉर्मेशन। पूरा डिटेल में एक एक पॉइंट कवर कर रखा है, ठीक है, आपको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। नेक्स्ट है भारत के नए वायुसेना प्रमुख कौन है? चीफ ऑफ एयर स्टाफ पूछ रखा है, वर्तमान में कौन है? विवेक राम चौधरी जी हैं, ठीक। तो अगर हम देखें इंडियन एयरफोर्स जो कि 8 अक्टूबर 1932 में फॉर्म हुआ था, इसीलिए 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। मोटो इसको महिमा के साथ आकाश को स्पर्श करे, touch the sky with glory. और विवेक राम चौधरी जी 27 नंबर के चीफ हैं। फर्स्ट चीफ रहे सर थॉमस एमहर्स्ट और फर्स्ट इंडियन चीफ रहे सुब्रतो मुखर्जी, ठीक।
नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना के वर्तमान प्रमुख कौन है? इंडियन नेवल स्टाफ के वर्तमान प्रमुख पूछ रखा है कौन है? आर हरि सिंह जी हैं, ठीक, हरि कुमार जी। तो थोड़ा देखते हैं इसके बारे में अभी हम। इंडियन नेवी जो फॉर्म हुई थी 5 सितंबर 1612 को हुई थी। इंडियन नेवी जो डे है वो 4 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और मोटो इसका जल के देवता हमारे लिए मंगलकारी हो, may the lord of water be auspicious on to us. और जो अभी के चीफ चल रहे हैं, करंट के chief admiral R Hari Kumar ji, वो ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं। और फर्स्ट चीफ रहे इंडियन नेवी के सर विलियम एडवर्ड पेरी जी और फर्स्ट इंडियन चीफ रहे एडमायरल रामदास कटारी जी, ठीक। नेक्स्ट है, भारतीय तट रक्षक बल के नए महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? इंडियन कोस्टल गार्ड के न्यू डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? ठीक है, राकेश पाल जी। तो अगर हम इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में देखें, फर्स्ट फरवरी 1977 में फॉर्म हुई थी। Indian coast guard day first February को मनाया जाता है। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। मोटो इसका रहा व्यम राक्षम we protect. और इसके प्रमुख जो हैं ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के राकेश पाल जी है। फर्स्ट डायरेक्टर जनरल इसके रहे वी ए कामत जी, ठीक है। नेक्स्ट है अपना सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत अचीवमेंट की बात है ये भी, रश्मि शुक्ला जी को, ठीक है, बहुत, क्योंकि एक वुमेन है इसकी डायरेक्टर जनरल। तो जो अगर हम सशस्त्र सीमा बल देखें एसएसबी ट्वेंटी दिसंबर 1963 में फॉर्म हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। मोटो इसका सर्विस सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड, सेवा सुरक्षा और भाईचारा है। डायरेक्टर जनरल जो हैं इसके ट्वेंटी थर्ड नंबर के हैं, अभी प्रमुख के जो करंट के चल रहे हैं रश्मि शुक्ला जी जो चल रही हैं वो ट्वेंटी थर्ड नंबर की है। फर्स्ट डायरेक्टर जनरल इसके रहे नछत्तर सिंह संधू, ठीक।
क्वेश्चन इज, भारत तिब्बत सीमा पुलिस के नए महानिदेशक कौन है? इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के न्यू डायरेक्टर जनरल बने हैं राहुल रसगोत्रा जी, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखते हैं आईटीबीपी जिसका फुल फॉर्म है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, 1962 में फॉर्म हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। मोटो है शौर्य दृढ़ता क्रम निष्ठा। और जो अभी करंट के डायरेक्टर जनरल हैं वो थर्टी एट्थ नंबर के हैं राहुल रसगोत्रा जी और फर्स्ट डीजी इसके डायरेक्टर जनरल रहे थे Balbir Singh ji. So the next question is CRPF केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनीस दयाल सिंह जी सीआरपीएफ के न्यू डायरेक्टर जनरल नियुक्त किए गए हैं। इसके बारे में हम देखते हैं सीआरपीएफ जिसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, 27 जुलाई 1939 में फॉर्म हुई थी। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। मोटो सेवा और निष्ठा है। अभी जो करंट के डायरेक्टर जनरल है वो थर्टी एट नंबर के हैं Anish Dayal Singh ji. First director general VG Kanetkar रहे।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे सीमा सुरक्षा बल का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के न्यू डायरेक्टर जनरल के बारे में पूछ रहे हैं, नितिन अग्रवाल जी हैं, ठीक।
जो नितिन अग्रवाल जी हैं वह थर्टी फर्स्ट नंबर के हैं अभी। और फॉर्म हुई थी बीएसएफ फर्स्ट दिसंबर 1965 में हुई थी। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। मोटो इसका है life long duty. First director general इसके खुसरो फ्रामुर्स रुस्ताम जी रहे। ठीक है,
So the next question is केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्स के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो वो बने हैं नीना सिंह जी। तो Neena Singh ji C I S F central industrial security force की नई प्रमुख बनी है। ठीक है, अगर हम इसके बारे में देखें टेंथ मार्च 1969 में फॉर्म हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर, संरक्षण और सुरक्षा इसका मोटो है। जो अभी करंट के डायरेक्टर जनरल हैं वो थर्टीएथ नंबर के, तीसवें नंबर की हैं नीना सिंह।
नेक्स्ट है असम राइफल के नए महानिदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? असम राइफल के न्यू डायरेक्टर जनरल के बारे में पूछ रखा है, कौन है? प्रदीप चंद्रन नायर जी हैं। ठीक, तो अगर हम देखें प्रदीप चंद्रन नायर जी वो ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के हैं जो अभी करंट के बन रहे हैं। ठीक है, फॉर्म हुई थी असम राइफल 1835 में, हेडक्वार्टर मेघालय के शिलोंग में। मोटो है उत्तर पूर्वी के प्रहरी। और जो अभी करंट के चल रहे हैं Pradeep Chandran Nair director general twenty first number के हैं। फर्स्ट डीजी इसके रहे एच जी बाटले। अगर हम इंडियन डीजी की बात करें डायरेक्टर जनरल के, वो रहे कॉलोनियल सिद्धि मैन राय। ठीक, नेक्स्ट है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, जिसको नेशनल सिक्योरिटी गार्ड बोलते हैं, का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? नेशनल सिक्योरिटी के डायरेक्टर जनरल बने हैं एम ए गणपति जी। ठीक है, तो इसके बारे में अगर देखें हम नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के बारे में देखें, फॉर्म हुई थी सिक्सटीन अक्टूबर 1984 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, मोटो है ओमनी प्रेजेंट ओमनी पोटेंट सिक्योरिटी और इसके डायरेक्टर जनरल हैं एम ए गणपति जो कि ट्वेंटी थर्ड नंबर के हैं और फर्स्ट डायरेक्टर जनरल इसके रहे आर टी नागरानी जी। ठीक है,
So the next question is निम्नलिखित में से किसे सीमा सड़क संगठन का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? B R O border road organisation के नए डीजी बने हैं अपने रघु श्रीनिवासन जी। ठीक है, अगर हम बी आर ओ का देखें, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन सेवन मई 1960 में फॉर्म हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। जो अभी के करंट डीजी है वो ट्वेंटी एट नंबर के हैं रघु श्रीनिवासन जी। ठीक है, first DG first director general K N Dubey ji.
Next है भारत के रक्षा सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? डिफेंस सिक्योरिटी ऑफ इंडिया कौन नियुक्त हुए हैं? ये गिरिधर अरमाने जी। ठीक, नेक्स्ट है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, जहाँ भी कभी अगर नेचुरल कैलामिटीज़ डिज़ास्टर आ गया, भले वो फ्लड है या फिर अर्थक्वेक है, तो ये सेना बिल्कुल तैनात रहती है। ठीक है, तो पूछ रखा है उसी के बारे में, नेशनल डिज़ास्टर रिस्पांस फोर्स के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अतुल करवाल जी को। ठीक, अगर हम एनडीआरएफ के बारे में देखें 2006 में फॉर्म हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, डिजास्टर सर्विस ऑलवेज इसका मोटो है। अतुल करवल जी इसके नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, इलेवेंथ नंबर के हैं। अगर हम फर्स्ट डायरेक्टर जनरल की बात करें तो आर के भाटिया जी रहे, ठीक है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय कैडेट कोर के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नेशनल कैडेट कॉर्प्स के नए डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? गुरबीर पाल सिंह जी को। अगर हम एनसीसी का देखें, फॉर्म हुई थी 16 जुलाई 1948 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, मोटो एकता और अनुशासन है। और जिसके अभी करंट के डायरेक्टर जनरल चल रहे हैं थर्टी फोर्थ नंबर के, वो गुरबीर पाल सिंह जी हैं। फर्स्ट डायरेक्टर जनरल इसके रहे जनरल गोपाल गुरुनाथ बेवौर जी, ठीक। नेक्स्ट है रेलवे सुरक्षा बल, जिसको आरपीएफ बोलते हैं, रेलवे की जो पुलिस होती है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो होता है, उसका नया प्रमुख न्यू चीफ किसे नियुक्त किया गया है? मनोज यादव जी के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगर हम आरपीएफ के बारे में देखें, सेकेंड जुलाई 1872 में फॉर्म हुई थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है, मोटो इसका सम्मान प्राप्त करे, अटेन ऑनर, ठीक। नेक्स्ट है वर्तमान केंद्रीय जांच bureau CBI, central bureau of investigation के निदेशक नए डायरेक्टर कौन बने हैं? प्रवीण सूद जी। अगर हम सीबीआई देखें, 1963 में फॉर्म हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, मोटो इसका है इंडस्ट्री इम्पार्शियलिटी इंटीग्रिटी। अगर प्रवीण सूद जी की बात करें जो अभी करंट के डायरेक्टर चल रहे हैं, इसके थर्टी थर्ड नंबर के हैं और फर्स्ट रहे इसके डीपी कोहली जी, ठीक है। नेक्स्ट है अपना आसूचना ब्यूरो, जिसको इंटेलिजेंस ब्यूरो बोलते हैं, आईबी के निदेशक कौन है? अभी करंट के इसके डायरेक्टर कौन चल रहे हैं? तपन डेका जी, ठीक। अगर आईबी की बात करें, 1887 में फॉर्म हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, मोटो इसका हमेशा सतर्क है, ठीक है। इसका जो प्रमुख चल रहा है अभी करंट के तपन डेका जी ट्वेंटी एट्थ नंबर के हैं। फर्स्ट डायरेक्टर रहे इसके TG Sanjeevani Pillai ji. Next question है नए अनुसंधान और विश्लेषण विंग, जिसको रॉ बोलते हैं, new research and analysis wing के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रवि सिन्हा जी को नियुक्त किया गया है, ठीक। अगर हम रॉ की बात करें, ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 1968 में फॉर्म हुई थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है, मोटो इसका dharma protect when it is protected, और जिसके प्रमुख चल रहे हैं, चीफ चल रहे हैं करंट के रवि सिन्हा जी चल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? National security adviser of India कौन है? अजीत डोभाल जी हैं। तो अजीत डोभाल जी जो हैं, अजीत कुमार डोभाल जी, वो फिफ्थ नंबर के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं। अगर हम फर्स्ट नंबर के national security adviser of India की बात करें तो ब्रजेश मिश्रा जी थे वो, ठीक।
नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी मैंने इससे पहले भी बताया था कि फर्स्ट कौन रहे थे, ठीक है। भारतीय वायुसेना के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, वही फादर भी कहलाते हैं इंडियन एयरफोर्स के, उनका नाम है सुब्रोतो मुखर्जी, ठीक है। तो भारतीय वायुसेना के जनक जो हैं, father of Indian air force, वो सुब्रतो मुखर्जी हैं। Father of Indian navy Chhatrapati Shivaji Maharaj ji हैं। Father of Indian army stranger Lawrence हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इसमें सब में इंक्लूड कर रखे एक एक पॉइंट और एक एक एक्सप्लेनेशन के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी, काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।